जैश्री राम हर हर महादेव दोस्तों नवरात्र के इन नौ दिनों में मा दुरगा के नौ स्वरूपों मा शैल पुत्री, ब्रह्मचारिनी, चंद्रघंटा, कूशमांडा, सकंदमाता, कात्यायनी, कालरात्री, मा महागौरी और मा सिध्धिदात्री की पूजा की जाती है। इन नौ दिनों में हर दिन मा की पूजा के लिए, हर एक दिन के लिए अलग-अलग फूलों का महत्व बताया गया है। तो आईए जानते हैं नवरात्री में किस दिन कौन सा फुल मा को प्रिय है, जिसको चरहाने से व्यक्ति की सभी मनो कामना पुर्ण हो जाती है। दोस्त दोस्तों, नवरात्री के पहले दिन मान दुर्गा के शैल पुत्री स्वरूप की आराधना की जाती है। मान शैल पुत्री को गुढ़ल का लाल फूल और सफेद कनेर का फूल बहुत पसंद है। दोस्तों, नवरात्री के दूसरे दिन मान दुर्गा के ब्रह्मचारेनी स्वरूप की पूजा की जाती है। ये फूल मान को काफी पसंद है। कहा जाता है इससे जीवन में जल्दी सफलता मिलती है। दोस्तों, नवरात्री का चौथा दिन होता है मान दुर्गा के कुश्मांडा स्वरूप के नाम। इस दिन मान की पसंद के अनुसार उनको चमेली का फूल या पीले रंग का कोई फूल चढ़ाना चाहिए। इससे मान अच्छे स्वास्थ्य का आशीरवाद देती दोस्तों, नवरात्री के चठे दिन मान दुर्गा के कात्यायनी स्वरूप की आराधना होती है। इससे मान काल रात्री को नीले रंग का कृष्ण कमल का फूल बहुत अधिक प्रिय है। ये फूल न मिलने की स्थिती में कोई भी नीला फूल चरहा सकते हैं। इससे घर परिवार में प्रेम का वातावरण बना रहता है। दोस्तों, नवरात्री के आठवे दिन महागौरी की पुजा की जाती है। दुर्गा के महागौरी स्वरूप को मोगरे का फूल विशेश रूप से पसंद है। मा के चरणों में इस फूल को अर्पित करें। इससे मा की कृपा घर परिवार पर बनी रहती है। दोस्तों, नवरात्री के नौवे दिन महागौरी के सिद्ध दात्री स्वरूप की आराधना की जाती है। मा को चमपा और गुड़हल का फूल बहुत प्रिये है। दोस्तों, ये फुल चरहाने से मा का आशीरवाद पूरे परिवार पर बनी रहती है। दोस्तों, इस तरह से नवरात्री के नौ दिन, इस तरह से पूजा। यदि आप करते हैं तो मा, दुरगा आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। दोस्तों, विडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और सनातन से जुड़ी अच्छी से अच्छी जानकारी पाने के लिए चैनल को सस्क्राइब कर ले। धन्यवाद। जय श्री राम।